नमस्कार दोस्तों, Legal Gurukul में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है, जहां मिलती है आपको सही लीगल नॉलेज और सही legal advice. दोस्तों, आज का video young advocates, young lawyers के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा ऑनरेबल supreme court के द्वारा नए लॉयर्स, नए एडवोकेट्स के लिए एक नए पैटर्न पर एग्जाम कंडक्ट किया जाने वाला है। दोस्तों, ये एग्जाम supreme court में प्रैक्टिस करने के लिए नहीं है, बल्कि supreme court का एक्सपीरियंस लेने के लिए है, supreme court में जजेस के साथ, जस्टिस के साथ काम करने के लिए है। दोस्तों, supreme court में वैसे तो जस्टिस, जजेस के अलावा और बहुत सारे एम्प्लॉयज़ रहते हैं, ऑफिशियल्स भी रहते हैं, लेकिन ज़्यादातर ऑफिशियल्स लॉ ग्रेजुएट नहीं होते। ऐसे में लीगल रिसर्च वर्क करने के लिए, लीगल एंगल्स को एक्सप्लोर करने के लिए, उनको एनालाइज करने के लिए, जुडिशियल काम करने के लिए एडवोकेट्स और लॉयर्स की ज़रूरत पड़ती है। और इसीलिए क्योंकि एडवोकेट्स के पास एनालिटिकल स्किल्स होते हैं और बाकी लोगों के पास एनालिटिकल स्किल्स नहीं होते, इस वजह से ऑनरेबल supreme court के द्वारा ये नया एग्जाम कंडक्ट किया जा रहा है। यदि आप भी लॉ ग्रेजुएट हैं, एडवोकेट हैं, यंग हैं, एनर्जेटिक हैं और आप में पैशन भी है और आप में इन सभी के साथ साथ एनालिटिकल स्किल्स भी हैं, तो आप भी इस एग्जामिनेशन में पार्ट ले सकते हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में हम supreme court के इसी नए एग्जामिनेशन के बारे में बात करेंगे, इसके पैटर्न के बारे में बात करेंगे, डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट मिलती रहे। इनकेस आपकी कोई भी लीगल समस्या है, कोई भी लीगल प्रॉब्लम है, तो वो भी आप मुझे भेज सकते हैं। यदि आप मुझसे अर्जेंटली बात करना चाहते हैं, कनेक्ट करना चाहते हैं, तो आप Callme4 App का इस्तेमाल कर सकते हैं या ईमेल से भी मुझसे वन टू वन सेशन की अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। तो चलिए वापस अपने टॉपिक के ऊपर चलते हैं। दोस्तों, honourable chief justice of India justice D Y Chandrachud ने नए पैटर्न पर एग्जाम के बारे में बताया। दोस्तों, ये एग्जामिनेशन एक शॉर्ट टर्म कॉन्ट्रैक्ट असाइनमेंट होगा और इसमें law clerk cum research associate को अपॉइंट किया जाएगा। दोस्तों, ये एग्जामिनेशन ऑनरेबल supreme court के द्वारा ही कंडक्ट किया जाएगा और इस एग्जामिनेशन में एडवोकेट्स की, लॉयर्स की एनालिटिकल स्किल्स को देखा जाएगा, ना कि उनके मेमोरी स्किल्स को। दोस्तों, ज़्यादातर एडवोकेट्स, लॉ ग्रेजुएट्स एक्ट्स को, सेक्शन को, केस लॉज को, जजमेंट्स को रटने की कोशिश करते हैं, मेमोराइज करने की कोशिश करते हैं, लेकिन यहाँ पर supreme court ने बिल्कुल क्लियर कर दिया है कि उनको एडवोकेट्स की मेमोरी से कोई भी लेना देना नहीं है।
अगर कोई चीज़ इंपॉर्टेंट है, जिस चीज़ की वैल्यू होगी, वो है एडवोकेट के, लॉ ग्रेजुएट के एनालिटिकल स्किल्स, यानी कि आप चीज़ों को किस तरह, कितनी बेहतर तरीके से एनालाइज करते हैं। दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि इस एग्जामिनेशन का पैटर्न क्या होगा। Honourable chief justice of India justice D Y Chandrachud ने बताया कि ये एग्जामिनेशन दो पार्ट्स में कंडक्ट किया जाएगा। पहला पार्ट होगा ऑब्जेक्टिव पार्ट और दूसरा पार्ट होगा सब्जेक्टिव पार्ट। ऑब्जेक्टिव एग्जामिनेशन में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे और सब्जेक्टिव पार्ट में दो क्वेश्चन दिए जाएंगे जिनका डिटेल में आंसर देना होगा। इन दोनों क्वेश्चंस के बारे में भी आगे फर्दर क्लियर किया गया कि ये दो क्वेश्चंस कैंडिडेट्स को साढ़े तीन घंटे में कंप्लीट करने होंगे, जिसमें से आधा घंटा उनको क्वेश्चन को पढ़ने के लिए दिया जाएगा, क्योंकि क्वेश्चन होगा मॉक जजमेंट के बेस पर। दोस्तों, क्योंकि supreme court का फोकस एनालिटिकल स्किल्स है, तो ऐसे में जो सब्जेक्टिव क्वेश्चन हैं उनके आंसर 700 वर्ड से ज़्यादा नहीं होने चाहिए और ऐसे में supreme court के लेवल पर एनालिटिकल स्किल्स होना बहुत ही ज़रूरी है, इसलिए ये एग्ज़ाम कंडक्ट किया जा रहा है। दोस्तों, इस एग्ज़ाम को supreme court ने टाइटल दिया है law clerk cum research associate. ये एग्ज़ाम एक शॉर्ट टर्म कॉन्ट्रैक्ट असाइनमेंट होगी जो कि तकरीबन एक साल के लिए होगी और ये एग्ज़ाम हर साल कंडक्ट किया जाएगा। दोस्तों, इस एग्ज़ाम में जो भी कैंडिडेट पास होंगे उनको अच्छी खासी महीने की सैलरी भी दी जाएगी जो कि तकरीबन अस्सी हजार रुपये पर मंथ होगी। अब हम बात करते हैं कि इस एग्जामिनेशन में बैठने के लिए क्या एजुकेशनल क्वालिफिकेशन चाहिए। दोस्तों, इसके लिए कैंडिडेट को लॉ ग्रेजुएट यानी कि उसके पास बैचलर डिग्री ऑफ law होनी चाहिए। अगर कोई candidate five year integrated law course कर रहा है और वो फाइनल ईयर में है तो भी वो ये एग्जाम दे सकते हैं। इसी तरह जो candidates three year law course कर रहे हैं और वो थर्ड ईयर यानी कि फाइनल ईयर में है तो वो भी इस एग्जाम के लिए एलिजिबल होंगे। दोस्तों, supreme court चाहता है कि उनको यंग और डायनामिक लॉयर्स मिलें, एडवोकेट्स मिलें। ऐसे में इस एग्जाम की एज लिमिट थर्टी इयर्स की रखी गई है और लोअर लिमिट है ट्वेंटी इयर्स, यानी कि जो भी कैंडिडेट्स हैं उनकी एज ट्वेंटी से थर्टी के बीच में होनी चाहिए। दोस्तों, मेरे हिसाब से ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है जो कि हर साल आएगी। जितने भी यंग लॉयर्स हैं, young advocates हैं, स्टूडेंट्स हैं, उनको ये टारगेट रखना चाहिए कि वो इस एग्जामिनेशन में ज़रूर अपीयर हों और इसको क्रैक करने की कोशिश करें, ताकि वो supreme court of India में law clerk cum research associate लग सकें। और दोस्तों, इससे ना केवल उनको supreme court का एक्सपीरियंस मिलेगा, एक्सपोजर मिलेगा, बल्कि उनको मॉनेटरी बेनिफिट भी होगा और साथ ही उनके एनालिटिकल स्किल्स और ज़्यादा एनहांस होंगे, जो कि उनको बाद में प्रैक्टिस में मदद भी करेंगे। दोस्तों, supreme court के इस नए एग्जाम के बारे में डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक दे दूंगा, वहां जाकर के आप इसको डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं।
आशा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगली बारी मिलेंगे नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।